हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारे से यूडूब चैनल नैशूरल इंडियन टीवी में तो आज की वीडियों बात करने वाले हैं एक ऐसे चारे की बारे में जिसका इसमाल अगर आप अपने हुंक में लगा कर करेंगे तो ऐसे बड़ी-बड़ी मश्लियां आपके हुंक मे फ़सेंगी जैसे की रोहू, कतला, मेगल, कामन कार्प ये सभी मश्लियां फ़स सकती हैं तो आपको ऐसे चारे का इंतजार था और हम वही चारा लेकर आ चुके हैं तो चलिए बनाते हैं अब आपको दिखाते हैं कि किस तरह से उसे बनाना है और इस्तमाल करना है तो चारा कम मात्रा में बना रहे हैं से लिए हम केवल दो बिस्किट का इस्तमाल कर रहे हैं अगर आप चाहें तो तीन बिस्किट भी कर सकते हैं लेकिन हम चारा कम बना रहे हैं तो कम बिस्किट का है इस्तमाल करते हैं हमने बिस्किट ले लिया है अब इसको हम तोड़ेंगे तोड़ेंगे मतलब इसको बारिक कर लेंगे तो बारिक करने के लिए हम इसे बारिक करते हैं इस तरह से तो चलिए इसी तरह से बारिक कर लेते हैं अगर आप इस तरह से बारिक नहीं करते तो मिक्सी में आप फिर ओखली की मिदफ से कर सकते हैं जैसा कि मैंने पिछले वीडि को जल्दी से इसको बारिक करके दिखाते हैं दोस्तों आप आप देख सकते हैं कि मैंने इसको बारिक कर लिया है मुतलब इसे आप जितना बारिक कर सकते हैं उतना कर ले दिये क्योंकि जितना बारिक रहेगा उतना चारा अच्छा बनेगा अब इसके बाद हमें इसमें डालन इतना ही डाल देंगे अब इसको अच्छे से mix कर लेते हैं तो आच्छे से mix हो चुका है अब दोस्तों стала करना इसमें पानी और पानी में जो हरे हिंग निला हो चाहिए तो यहां Ap Right हिंग में मिला हुआ पानी दोस्तों अगर हिंग का पानी बनाना चाहते हैं तो इसमें 10-15 मिनिट पहले अधा चिम्मच हिंग को हमें इसमें एड़ करना है और इसको ऐसे ढखकन लगा कि इसको मिला देना अच्छे से उसके बाद हम 15 मिनिट बाद इसका इस्तिमाल कर सकते हैं तो चलिए इसको मैंने एक दिन रखा था तो चलिए इसको हम पानी डालते हैं और इसको गोज़ते हैं तो दोस्तों देखिए हमारा चारा बनकर एकदम रेड़ी हो चुका है अब चलिए हम इससे आपको मश्ली का सिगार करके भी इसी समय दिखाते हैं दोस्तों चलिए हम अपनी हुक को तालाब में रखते हैं कौन सी मश्ली आती है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बड़ी थी मश्ली हमारे हुच में ख़सी है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी बड़ी कामनकार मचली है तो दोस्तों चली मिलते हैं आपके अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत